उत्तराखंड विधानसभा सत्र के दूसरे दिन आज धामी सरकार ने विधानसभा के पटल पर वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए बजट रखा। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले पेश किए गए बजट के खास मायने हैं। वित्त और संसदीय कार्य मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल ने बताया कि सरकार ने इस साल से नई परंपरा शुरू की है। अभी तक विधानसभा के पटल पर भोजन अवकाश के बाद शाम चार बजे बजट पेश करने की परंपरा रही है, लेकिन इस बार इसको पूरी तरीके से तोड़ दिया गया। इसके साथ ही प्रेमचंद अग्रवाल ने कहा कि कक्षा एक से आठ तक के विद्यार्थियों के लिए निःशुल्क जूते और बैग की व्यवस्था के लिए प्रावधान किया जा रहा है। मुख्यमंत्री के घोषणा के क्रम में खटीमा, उधम सिंह नगर में प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए निःशुल्क कोचिंग सेंटर की स्थापना के लिए प्रावधान किया जा रहा है। प्रावधान किया जा रहा है। इसके साथ ही उन्होंने कई सारी घोषणाएं की हैं। ब्यूरो चीफ अवनीश गुप्ता की रिपोर्ट।
फरवरी 2024 के विशेष विधानसभा सत्र में जन आकांक्षाओं के अनुरूप समान नागरिक संहिता पारित कर विधानसभा से पारित कर संकल्प से सिद्धि का प्रण स्थापित हुआ है और आज़ादी के बाद उत्तराखंड की विधानसभा यूसीसी बिल पास करने वाली देश की पहली विधानसभा बन गई है। माननीय अध्यक्ष जी, सामाजिक बुराइयाँ, बाल विवाह, बहु विवाह, तीन तलाक आदि रीति रिवाजों की आड़ में पनपती हैं। इन प्रचलित कुरीतियों से सबसे ज़्यादा नुकसान वंदनीय मातृशक्ति को उठाना पड़ता है। समान नागरिक संहिता सामाजिक कुरीतियों के खात्मे की गारंटी है। अब मातृशक्ति की स्थिति बेहतर होगी तथा उसकी गरिमा और सुरक्षा सुनिश्चित होगी। एक समरस सामाजिक व्यवस्था स्थापित होगी जिसमें सभी लोगों के लिए विवाह, तलाक, भरण पोषण, विरासत और जमीन जायदाद के बंटवारे आदि में समान रूप से कानून लागू होगा। समान नागरिक संहिता के माध्यम से सरकार महिलाओं के सशक्तिकरण करते हुए उन्हें अधिकार दे रही है। इसमें प्रत्येक नारी का अधिकार सुरक्षित किए जाने की मंशा है। न केवल देवभूमि के लिए अपितु संपूर्ण देश के लिए आशा की नई उम्मीद जगी है। माननीय अध्यक्ष जी, वर्तमान वित्तीय वर्ष राष्ट्र व राज्य के दृष्टिकोण से अभूतपूर्व उपलब्धियों का रहा है, का वर्ष है। वैश्विक दृष्टि से चुनौतीपूर्ण समय में जहां एक और हमारे देश ने जी ट्वेंटी के अध्यक्ष के रूप में महत्वपूर्ण दायित्व का कुशलतापूर्ण निर्वहन किया, वहीं हमारी सरकार ने राज्य में जी ट्वेंटी की महत्वपूर्ण बैठकों का अभूतपूर्व आयोजन किया।